Hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक नया वीडियो जिसमें मैं आपको UNBOXING करके बताने वाला हूं cp प्लस के तरफ से आने वाला गार्ड प्लस सीरीज में 5 मेगापिक्सल। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको 2.4 मेगापिक्सल का आपको UNBOXING करके दिखाया था Dome Camera का। आज के वीडियो में मैं आपको cp प्लस के गार्ड प्लस सीरीज का आपको 5 मेगापिक्सल का आपको UNBOXING करके बताने वाला हूं। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो हे गाइस, मेरा नाम है Anish and you are watching Solanki ji technical. दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूं। और अगर आपको ये cp प्लस का गार्ड प्लस सीरीज का 5 मेगापिक्सल का Dome Camera परचेज करना होगा तो इसका Buying Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको परचेज कर सकते हैं। मैंने इसको अमेजॉन से परचेज किया है। वीडियो के लास्ट में आपको इसका प्राइस भी मैं बताने वाला हूं। तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार के बॉक्स पैकिंग में ही आपको दिखाई देने वाला है। बॉक्स पैकिंग काफी अच्छा होकर आया हुआ है और आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में आपको cp प्लस का ब्रांडिंग मिल जाता है, I P sixty seven water proof, suitable for outdoor. ठीक है, यानी कि आप इसको इंडोर में भी लगा सकते हैं, आउटडोर में भी लगा सकते हैं, ये दोनों के लिए सूटेबल है क्योंकि इसमें आपको I P sixty seven का रेटिंग मिल जाता है। फुल कलर एच डी camera, यानी कि दिन हो या रात ये आपका कलर कैप्चर करेगा, कलर वीडियो कैप्चर करेगा। ये गार्ड प्लस सीरीज का है। और वहीं इसके इस साइड की बात करें तो आप देख सकते हैं इसका सारा डिटेल यहाँ पे मेंशन है, जैसे कि इसका एमआरपी है चार हज़ार छः सौ रुपया और इसका month and year of manufacture है जून 2023 का। इसमें आपको सारा customer care number, toll free number, सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। वहीं इसके इस तरफ की बात करें तो इसमें आपको सीरियल नंबर और यहाँ पे 5 megapixel F H D dome guard plus camera ये आपको लिखा हुआ मिल जाता है। इसमें आपको 2.4 मेगापिक्सल भी आता है और ये आपका जो मैं भी आपको दिखा रहा हूँ ये 5 मेगापिक्सल है। तो ये 5 मेगापिक्सल वाले को चलिए अब हम सिंपली करते हैं UNBOXING और आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले हमको इसका सील तोड़ना है और आप जब भी इसको लेंगे तो आप मेक श्योर रहिएगा कि इसमें सील जो है ये लगा हुआ रहना चाहिए, टूटा हुआ नहीं रहना चाहिए। अगर टूटा हुआ रहेगा तो आप इसको लेना मत, क्योंकि आपको इसको सील पैक ही लेना सही होता है। तो आप देख सकते हैं ये आपको कुछ इस प्रकार का मिल जाता है ये CAMERA. यहाँ पे आपको लाइट मिल जाता है, जैसे कि आपको पता है कि गार्ड प्लस सीरीज में आपको लाइट मिलता है जिससे ये कलर वीडियो कैप्चर करता है। और एक आपको बीएनसी, ये देख सकते हैं बीएनसी और डीसी आपको केबल मिल जाता है इसको पावर कॉर्ड में लगाने के लिए, इसको पावर देने के लिए, और ये आपका वीडियो ट्रांसमिशन के लिए आपको बीएनसी कनेक्टर और ये पावर देने CAMERA को आपको डीसी कनेक्टर मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो लेंस मिलता है ये 5 मेगापिक्सल का मिलता है, आप देख सकते हैं ये 5 मेगापिक्सल का है। और ऊपर में आपको लाइट मिलता है जो कि ऑटोमेटिक चालू हो जाता है। जैसे ये लाइट को डिटेक्ट करता है कम है तो ये ऑटोमेटिक लाइट इसका चालू हो जाता है। ये आपका रोटेशन हो जाता है 350, आप देख सकते हैं 360 डिग्री रोटेट हो जाता है। वहीं दोस्तों इसकी बैक साइड में आप देखें तो बैक साइड में क्यूसी पास लिखा हुआ मिल जाता है। और वहीं इसकी मॉडल नंबर की बात करें तो इसका मॉडल नंबर है cp प्लस का C P G P C D A five zero P L two S E इसका मॉडल है, जो कि 5 मेगापिक्सल के साथ आता है और काफ़ी अच्छा लुक के साथ ये आपको देखने को मिलने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक इसमें आपको देखने को मिलने वाला है, ये देखिए। और कैमरे का बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और जो वायर का क्वालिटी है ये भी काफ़ी अच्छा है। तो चलिए हम इसको ओपन करके देखते हैं। इसको अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप जैसे कि आपको पता है कि आपको इसको सिंपली ऐसे निकालना होगा। ये देखिए, आपको इसको ऐसे निकाल के आपको इसको लगाना होता है। ये देखिए, ये कुछ ऐसे फिटिंग होता है। सबसे पहले आपको इसको निकाल कर यहाँ पे आपको होल करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं 1 2 3, यहाँ पे आपको 3 होल का जगह मिल जाता है, 1 2 3। आपको होल करके इसको लगाना होता है। उसके बाद आपको सिंपली इसको इसमें फिट कर देना रहता है, सिंपली पुश करके, ये देखिए पुश करके, और उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे इसको ऐसे लगाकर ऐसे रोटेट कर देना है। फिर ये जो CAMERA है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाता है। अब चलिए अंदर में देखते हैं कि अंदर में हमको और क्या-क्या मिल जाता है। तो दोस्तों अंदर में आपको मिल जाता है, इसको वॉल माउंट करने के लिए आपको देख सकते हैं कैप मिल जाता है और स्क्रू मिल जाता है। 3 स्क्रू और 3 कैप आपको मिल जाता है इसको वॉल माउंट करने के लिए। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ये जो 5 मेगापिक्सल का है ये किस पे सपोर्ट करेगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये आपका cp प्लस का एच सी सीरीज जो डी वी आर आता है उसमें ही सपोर्ट करेगा। अगर उससे आ, कम मतलब कम परफॉर्मेंस वाला डी वी आर है तो उसमें सपोर्ट नहीं करेगा। तो आप इसको अगर ऑर्डर करते हैं तो सबसे पहले आप चेक करिएगा कि आपका जो डी वी आर है वो कितना मेगापिक्सल तक का सपोर्ट करता है CAMERA, क्योंकि कुछ डी वी आर जो होते हैं जो लो रेंज में होते हैं वो सिर्फ 2.4 मेगापिक्सल तक ही सपोर्ट करते हैं। और जैसे आप हाई रेंज में जाएंगे एच सी सीरीज़ या उससे एडवांस वाला तो उसमें ये सपोर्ट करता है। ठीक है, तो जब भी आप अगर इसको ऑर्डर करने का सोच रहे हैं तो आप सबसे पहले अपना डीवीआर सपोर्टेबल है कि नहीं है ये ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि मैंने इसको कहाँ से और कितने प्राइस में परचेस किया। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मैंने इसको अमेजॉन से परचेस किया है दो हज़ार निन्यानवे रुपये में, यानी कि इक्कीस सौ रुपये में एक रुपये कम में मैंने इसको परचेस किया है। अगर आपको ये लेना होगा फाइव मेगापिक्सल का CAMERA तो इसको आप ले सकते हैं दो हज़ार निन्यानवे रुपये में। और इसमें आपको टू इयर्स का वारंटी मिल जाता है। जिस दिन से आपका ये बिल जनरेट होता है उस दिन से आपको इस पे टू इयर्स का वारंटी मिल जाता है। अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप इसके सर्विस सेंटर, जो भी नियरेस्ट सर्विस सेंटर है, वहाँ ले जाकर आप इसको ईजिली बना सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको टू इयर्स का वारंटी मिल जाता है। तो दोस्तों ये वाला जो CAMERA है इसका जो क्वालिटी है काफ़ी ज़बरदस्त क्वालिटी आपको इसमें मिलने वाला है, क्योंकि ये 5 मेगापिक्सल का है और CCTV में 5 मेगापिक्सल का क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी क्रिस्टल क्लियर होता है। तो अगर आप इसको लेने का सोच रहे हैं तो आप इसको अपने घर, शॉप वगैरह के लिए आप ले सकते हैं। बस आपको हार्ड डिस्क जो रहता है वो आपको ज़्यादा का लगवाना होगा, क्योंकि ये 5 मेगापिक्सल का है तो ये जो हार्ड डिस्क है ज़्यादा कंज्यूम करेगा जो भी स्पेस है वो। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसे लगा बताइएगा जरूर। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। और अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या कोई क्वेरी होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप मेरे को Instagram और फेसबुक पर फॉलो भी कर सकते हैं और अपना क्वेश्चन को मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यही था, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care.